Disposable syringe making business, ये ध्यान दीजिए, ये जो भी डिस्पोजेबल ये सिरिंज है ये तीन चार टाइप के रेंज में आता है। सबसे पहले दो एम एल, तीन एम एल, दस एम एल, इस रेंज में इस सिरिंज का प्रोडक्शन होता है और आपको मार्केट में बहुत ही लिमिटेड कंपनियां इसकी प्रोडक्शन करती हुई आपको दिखेंगे। इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल बताऊंगा, मशीन का लाइव डेमो दिखाऊंगा, इस बिजनेस का वन टाइम इन्वेस्टमेंट कितना होगा वो आपको बताऊंगा, इस बिजनेस में क्या आपको प्रॉफिट है, इसके अलावा आपको फंड का रिक्वायरमेंट कहाँ से पूरा आप कर सकते हैं। भारत सरकार आपको इसके लिए लोन भी प्रोवाइड करती है, तो लोन लेने के लिए मैं कुछ टेक्निक भी बताऊंगा और कुछ ऐसा डॉक्यूमेंट है जो हम लोग खुद पर्सनली इसके लिए प्रिपेयर करते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल बताऊंगा disposable syringe making business. तो नमस्कार, मैं Satyam Kirti, serial entrepreneur, business coach और राइटर, आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो सबसे पहले बेसिक से हम शुरुआत करते हैं। इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए किस चीज़ का रिक्वायरमेंट पड़ेगा, लोकेशन क्या है, स्पेस कितना चाहिए। देखिए, लोकेशन तो मैं यही कहूँगा कि ये बिज़नेस करने के लिए आपको कुछ खास मायने नहीं रखता, लेकिन अगर आप कोई ऐसा इंडस्ट्रियल लैंड आपको मिल जाए तो बहुत ही अच्छी बात है। शहर के आसपास आप रहेंगे तो आपको ट्रांसपोर्टेशन, रॉ मटेरियल की अवेलेबिलिटी आपको आसानी से हो जाएगी। बहुत ही ज़्यादा गांव में जाके मत कीजिए, क्योंकि रॉ मटेरियल के लिए फिर आपको शहर ही आना होगा, तो आपका ट्रांसपोर्टेशन कॉस्टिंग बढ़ेगा। तो ध्यान दीजिएगा, आप लोकेशन आपको इस वे में आपको चुनना है। नेक्स्ट हो गया, इसमें स्पेस कितना चाहिए। Syringe making business को करने के लिए आपको 2500 से 3500 स्क्वायर फीट का ओवरऑल स्पेस चाहिए। अब बारी आती है मशीन की, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए जो फंड का रिक्वायरमेंट है उसके लिए आपको भारत सरकार की तरफ से लोन मिलता है। एक स्कीम है, उसका नाम है C G T M S E scheme. C G T M S E scheme के अंदर में आपको दो करोड़ तक का लोन मिलता है इस बिजनेस को करने के लिए। C G T M S E scheme से रिलेटेड मैंने एक पूरा डिटेल वीडियो बनाया है। इस, इस वीडियो को देखने के बाद डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मैंने दिया है, जरूर जाकर आप उसको चेकआउट कीजिएगा। वहीं अगर लोन लेने के लिए आप जाएंगे तो बहुत ही मेजर डॉक्यूमेंट बैंक आपसे मांगती है, उसका नाम है Project Report. Project Report के लिए हम आपको भरपूर मदद करते हैं। उसके लिए आप हमारा वेबसाइट आप विजिट कर सकते हैं my project report dot com, या आप हमें डायरेक्ट ईमेल भी कर सकते हैं project my report at the rate Gmail dot. आप हमसे किसी भी बिजनेस का Project Report प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट अब इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ आता है मशीन। पहले मैं आपको बताता हूँ कौन कौन सा मशीन लगेगा, उसके बाद मैं आपको इसका मैन्युफैक्चरिंग का प्रोसेस बताऊंगा।
Syringe making business के लिए मशीन कुछ इस प्रकार से हैं। सबसे पहला नंबर जो इसमें मशीन आता है उसका नाम है इंजेक्शन मोल्डिंग मशीन कैप। इसका जो प्राइसिंग है वो लगभग 10 से 12 लाख के आसपास है। नेक्स्ट इसमें आता है स्टेरिलाइजेशन प्लांट, इसका प्राइसिंग लगभग 4 से 6 लाख के आसपास में है। नेक्स्ट इसमें आ गया ब्लिस्टर पैकिंग मशीन, जिसका प्राइसिंग लगभग 4 से 6 लाख के आसपास है। नेक्स्ट हो गया इसमें एयर कंप्रेसर, जो कि 1 से 1.5 लाख के आसपास में मिल जाएगा। नेक्स्ट हो गया इसमें वाटर पंप, जो कि लगभग बीस हज़ार रुपये का मिलेगा। नेक्स्ट हो गया इसमें चिलिंग प्लांट, जो कि 1 से 1.5 लाख का मिलेगा। और इसके अलावा कुछ आपको मिसलेनियस टाइप के मशीनरी या छोटे-छोटे इक्विपमेंट्स आपको लेने पड़ सकते हैं जो लगभग 5 से 7 लाख के आसपास का होगा। इसके अलावा इसके अलावा भी आपको कुछ-कुछ मशीन या कुछ-कुछ सामान और लेना होगा। जैसे इसमें सबसे पहला नंबर आता है स्क्रैप ग्राइंडिंग मशीन, नेक्स्ट हो गया इसमें वेइंग मशीन जिसमें आप तौलते हैं, और लास्ट हो गया इसमें टेस्टिंग इक्विपमेंट्स। अगर इन सारे मशीन की कीमत की मैं बात करूं तो लगभग आपको 1.5 करोड़ के आसपास में ये मशीन जाएगा। देखिए ये जो भी मैंने प्राइसिंग बताया है ये एक लमसम अमाउंट का प्राइस है, ये फिक्स नहीं है, हो सकता है ज़्यादा में भी आपको मिले या कम में भी मिले, ये दोनों ही हो सकते। मशीन लेने के लिए आप गूगल पर आप संपर्क कीजिए, वहाँ पर आपको भारत के ट्रस्टेड आपको मैन्युफैक्चरर मिल जाएंगे, आप वहाँ से भी ले सकते हैं। या आप चाहें तो चूंकि ये 1 से 1.5 करोड़ के आसपास का मशीन है तो आप अदर कंट्री से भी आप इंपोर्ट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत आसानी से हो जाता है, इंपोर्ट का प्रोसेस है। किसी अच्छे मशीन सेलर से आप मशीन खरीदेंगे तो ही जाके आपका ये काम चलेगा। और ये सारा मशीन का जो प्राइसिंग है ये टोटल डिपेंड करता है कि कितना कैपेसिटी का आप मशीन आप लेंगे। जैसे जैसे आप प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ाएंगे मशीन का दाम बढ़ते जाएगा। सो इनिशियली में आप ज़्यादा कैपेसिटी का मशीन न लें अगर आपके पास इतना ज़्यादा फंड की अवेलेबिलिटी ना हो।
अभी आपने देखा मशीन, अब मैं इसमें बताता हूं कि आपको रॉ मटेरियल क्या-क्या चाहिए। देखिए रॉ मटेरियल में एक बेसिक रॉ मटेरियल इसका है निडल। ध्यान दीजिए, जो भी आप सिरिंज बनाते हैं उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि निडल आप अपने ही फैक्ट्री में बनाएं। कई बार निडल बनाने वाली कंपनियां दूसरी होती हैं, आपको उनसे निडल परचेज करना है और आप यहाँ पे आप असेंबल कर सकते हैं। तो ये भी एक तरीका है, या आप खुद ही अपने फैक्ट्री में बना सकते हैं। तो किन किन रॉ मटेरियल की रिक्वायरमेंट होगी, सबसे पहला इसमें हो गया पॉलीप्रोपिलीन, दूसरा हो गया इसमें इथाइलिन ऑक्साइड, तीसरा हो गया इसमें पैकेजिंग का पेपर इसमें लगता है, चौथा हो गया इसमें पैकिंग बॉक्सेस हो गया, पांचवा हो गया इसमें रबर गैस्केट्स हो गया, छठा हो गया निडल, जो आप चाहें तो बाहर से भी मंगवा सकते हैं या अपने ही फैक्ट्री में आप इसका प्रोडक्शन कर सकते हैं। सातवां हो गया इसमें आपका प्रिंटिंग इंक। अब सवाल उठता है कि अगर हम disposable syringe का बिजनेस करने के लिए जा रहे हैं तो वन टाइम इन्वेस्टमेंट कितना पड़ेगा। देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया कि मशीन का कीमत लगभग आपको 1.3 करोड़ के आसपास में जाएगा। इसके अलावा आपको वर्किंग कैपिटल चाहिए, आपको फैक्ट्री बैठाने के लिए आपको जगह चाहिए, और भी बहुत सारी मिसलेनियस चीज़ों को अगर हम इंक्लूड करें तो लगभग इसमें 2 से सवा दो करोड़ का आपका वन टाइम का इन्वेस्टमेंट जाएगा। मैं आपको फिर बता दूं कि इतने बड़े अमाउंट का इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि भारत सरकार की तरफ से आपको C G T M S C scheme में अप टू 2 करोड़ तक का आपको लोन मिल जाएगा आराम से। और उस चीज़ को पाने के लिए चाहिए एक मेजर डॉक्यूमेंट जिसका नाम होता है Project Report. बिना इसको, बिना इसके बैंक आपको लोन नहीं देगी। Project Report हम लोग बनाते हैं, आप चाहें तो my project report dot com पर आप विजिट कर सकते हैं या project my report at the rate Gmail dot com पर आप हमें डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं। अगला है इसमें मैन पावर कितना चाहिए। लगभग इस बिजनेस को शुरू करने के लिए 20 से लेकर 25 मैन पावर का रिक्वायरमेंट है, जिसमें 6 मैन पावर स्किल्ड चाहिए, 10 से 15 अनस्किल्ड चाहिए, एक आध अकाउंटिंग के चाहिए, कुछ सुपरवाइजर चाहिए, एक आध आपको सिक्योरिटी गार्ड चाहिए, कुछ आपको उसमें हाउसकीपिंग के स्टाफ चाहिए। ये लगभग सारे लोगों को अगर मिला दें तो 20 से 25 स्टाफ का आपको रिक्वायरमेंट पड़ेगा। अब आता है इसमें प्रॉफिट मार्जिन क्या रहेगा, जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रहा होगा, प्रॉफिट मार्जिन क्या रहेगा इस बिजनेस को करने के लिए। इस बिजनेस में आपको कम से कम 20% के आसपास का इसमें प्रॉफिट मार्जिन है, आपको एक सिरिंज पर इतना बचेगा। वहीं अगर बात करें कि एक बार में कितना बिकता है तो काफ़ी ज़्यादा बिकता है, इसलिए आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। काफ़ी इसमें शानदार मार्जिन है। डायरेक्ट आप हॉस्पिटल, बड़े-बड़े हॉस्पिटल से आप टाई अप कर सकते हैं, बड़े-बड़े आप डिस्ट्रीब्यूटर से टाई अप कर सकते हैं, खुद का अपना डिस्ट्रीब्यूटर का आप चेन बना सकते हैं, वेरियस तरीका है आप इसको मार्केटिंग कर सकते हैं। ज़्यादा इसमें आपको कंपटीशन नहीं मिलेगा, क्योंकि सारे लोग इसमें आ नहीं रहे हैं, लोगों को पता भी नहीं है कि इस बिज़नेस को कितने में करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, लेकिन आपको पता चल गया इस वीडियो में, मैंने पूरा डिटेल में आपको बता दिया। होपफुली ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। एक छोटा रिक्वेस्ट करूंगा, इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। हो सकता है आपके नोन में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इस टाइप के बिजनेस को शुरू करना चाहते हैं, लेकिन नॉलेज और प्रॉपर इन्फॉर्मेशन के अभाव में वो नहीं कर पा रहे हैं। उनकी मदद कीजिए इस वीडियो को शेयर करके, वहीं वहीं कमेंट के थ्रू बताइए ये वीडियो आपको कैसा लगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, take care, bye bye.